क्या आप जानते हैं कि अनिल साहू कौन हैं, जिन्होंने नौ देशों का समय बताने वाली घड़ी बनाकर राम मंदिर में दी है? इसके बाद से ही लगातार सुर्खियों में हैं। सर, आपका नाम क्या है?
अनिल कुमार साहू।
लखनऊ के रहने वाले हैं?
जी, मूल रूप से तो हम फतेहपुर डिस्ट्रिक्ट के रहने वाले हैं, लेकिन 25 साल से गोमती नगर लखनऊ में रह रहे हैं।
सर, ये जो घड़ी बनाई है आपने, क्या खासियत है इसकी और आपने राम मंदिर में ही क्यों दान दी?
जी, ऐसा है, इस घड़ी की खासियत ये है कि ये घड़ी नौ देशों का समय बताती है एक साथ। अभी तक पूरी दुनिया में कोई ऐसी घड़ी नहीं बनी जो एक घड़ी में आप नौ देशों का समय देख सकें। और एक खासियत इसमें और ये है कि एक ही सुई है जो मिनट और घंटा दोनों बताती है। और राम मंदिर में इसलिए हम इसको दे रहे हैं क्योंकि हमने दुनिया से अलग चीज़ बनाई है। बात को रखते हुए कि दुनिया में सबसे ज़्यादा देशों का समय बताने वाली घड़ी आज भारत ने बनाया, हमने बनाया, और हम पूरी दुनिया को बता सकते हैं कि विश्व घड़ी बनाने वाला आदमी भारत का है।
जी जी आ, सर, मैं जानना चाहूँ कितने दिन में तैयार हुई है ये?
ये सर बचपन से मेरे अंदर एक तमन्ना थी, पच्चीस जब हमारा पंद्रह बीस साल की उम्र थी तब से जब हम लोग पेपर वगैरह पढ़ने लगे, अखबार वगैरह टीवी वगैरह तो बहुत कम थी, तो तब से जब लोगों के बारे में सुनते थे या पढ़ते थे समझते थे, तब से ही एक तमन्ना थी हमारे अंदर, हम भी देश के लिए कुछ अलग करेंगे और डिफरेंट करेंगे और ज़रूर करेंगे और कर सकते हैं कि मुझे कुछ डिफरेंट करना है या डिफरेंट बनाना है। तो बीस पच्चीस साल सोचने के बाद लास्ट में ये मेरे दिमाग में भगवान की कृपा से मेरे दिमाग में आया और मैंने इसको आगे बनाया गया। बनाने के बाद अब हम इसमें इसको दुनिया को इसका इंटरनेशनल इसका पेटेंट हो चुका है भारत सरकार से, इसका इंटरनेशनल पेटेंट करा करके पूरी दुनिया को हम बता सकते हैं कि विश्व घड़ी बनाने वाला आदमी भारत का है, जैसे कि जीरो का आविष्कार भारत ने किया था। जी, मैं तो एक जनरल आदमी हूँ, सब्जी बेचता हूँ। पहले मैं इलेक्ट्रीशियन का काम करता था, डिस्ट्रिक्ट फतेहपुर का रहने वाला हूँ, उत्तर प्रदेश का, और करीब बीस पच्चीस साल से मैं गोमती नगर लखनऊ में रहता हूँ। तो मैं सब्जी बेचता हूँ यही गोमती नगर मंडी में, हनीमैन मंडी में। मैं लहस सब्जी में भी मैं केवल स्पेशल लहसुन ही बेचता हूँ। हाँ, केवल अब ये है कि सिंगल माना है और उसी पे ध्यान देंगे, एक काम पे ध्यान देंगे तो थोड़ा कुछ दिन बाद मतलब टाइम तो लगता है, लेकिन थोड़ा ज़्यादा अच्छा होता है कोई भी काम में अगर एक, तो इसलिए मैं हम सिर्फ मैम लहसुन बेचते हैं।
अच्छा, सिर्फ लहसुन क्यों?
हाँ, मेरे तीन लड़कियाँ हैं, तो एक लड़की तो मैं शादी कर चुका हूँ कानपुर में भी इसी साल, और दो लड़कियाँ, एक लड़की मेरी एम काम कर चुकी, बैंक की तैयारी करती हैं, दूसरी अभी हमारी ninety six percent Saint Mary inter college से पास हुई है, इंटर इनका लखनऊ यूनिवर्सिटी में हो गया है। और मैं बहुत एक छोटा आदमी हूँ और मैंने ये काम अपने लिए नहीं किया, पैसा तो मैं कमा के अपने बच्चों का पेट पाल ही रहा हूँ, मैंने काम खास तौर से भारत के लिए किया है।
किससे संपर्क किया, पहला स्टेप क्या था आपका?
पहला स्टेप मैं यहाँ गया, साइंस टेक्नोलॉजी है, यू, यूपी गवर्नमेंट का एक वो है, तो वहाँ गया। तो वहाँ तो खैर मुझे मैं, बताया गया कि पेटेंट यहाँ से नहीं होता है, लेकिन हम लोग पेटेंट के बारे में बता सकते हैं कि कहाँ का कैसे क्या होता है। आप तो उन्होंने एक बलराम जी का नंबर दिया हमको, तो एक बलराम जी हैं, उन्होंने हमारा पेटेंट कराया।
तो आज आपने चंपत राय जी को दे दिया ये?
जी जी हाँ, चंपत राय जी को एक घड़ी दे दिया हमने।
तो उन्होंने क्या बोला लेकर के?
उन्होंने लेकर के घड़ी ये बोला है कि इसको हम थोड़ा सा और आगे कार्यक्रम बने तो इसको हम कहीं स्थान पे लगवाएंगे।
क्या रामलला जहाँ विराजमान होंगे भव्य मंदिर में वहां लगाई जाएगी क्या?
नहीं, उन्होंने तो बताया वहाँ पत्थर है, चूँकि पत्थर पे लग नहीं पाएगी, तो हमने उनसे कोई बहस नहीं किया। पत्थर भी घड़ियाँ लग जाती है, इसमें तो सिर्फ एक एक गुल्ली गाल के कीली गाड़नी है। अब इसमें आप लोगों से मेरा ये अनुरोध है कि मेरी बात को मोदी जी तक पहुँचाइए और उनसे बताइए कि विश्व घड़ी बनाने या वर्ल्ड क्लॉक बनाने वाला आदमी भारत का है।
तो सर आप क्या उम्र हो गई आपकी?
जी, मेरी उम्र पचास इक्यावन साल है।
मैं ये जानना चाहूँगी, जब आप लहसुन बेचते हैं तो सारा बिक जाता है, कुछ बच भी जाता है?
अब सर ये तो धंधा है, जैसे मान लीजिए बिजनेस है, लेके गए, कभी चार सौ बचा, कभी हज़ार बचा, कभी आठ सौ बचा।
कितना लेके जाते हैं रोज?
हम पचास किलो लमसम ले जाते हैं, एक बोरी ले जाते हैं। अगर पूरा बिक गया तो ऐसे चले आते हैं, खाली बोरी लेकर के नहीं। अगर बीस किलो बच गया, कभी दस किलो बच गया, कभी कभी ऐसा समय आता है कि घर से फिर दोबारा ले जाना पड़ता है।
तो क्या टाइमिंग होती है आपकी लगभग वहाँ बैठने मतलब बिकने के ऊपर ही टाइमिंग है आपकी ना?
जी नहीं, हम सुबह पाँच बजे घर से निकलते हैं और साढ़े पाँच बजे हनीमैन मंडी, चूँकि एक किलोमीटर डिस्टेंस पे है यहाँ से, तो वहाँ जाके साढ़े पाँच छः बजे पहुँच जाते हैं, वहाँ लगा लेते हैं। कोई हमारे पास दुकान नहीं, चूँकि पैसा नहीं है मेरे पास। मैं एक एक दो दो बोरी खरीदता हूँ, यहीं से ख़रीद के यहीं बेचता हूँ। और रिटेल दुकान है मेरी, दो किलो चार किलो पाँच किलो लोग मुझसे ले जाते हैं। नौ दस बजे तक बेच के मैं अपने घर चला आता हूँ, फिर अपने बच्चों को देखता हूँ। इनकी
ये आपका अपना घर है किराए पर है?
किराए पर है, ये किराए पर घर है हमारे, अपना घर नहीं है हमारे पास।
तो कितना किराया जाता है इसका?
सर इसका छः हज़ार रुपये जाता है।
लखनऊ से अंजलि सिंह राजपूत की रिपोर्ट, local 18।